Welcome to the Big Bench Daily उद्धव ठाकरे के गुट को एक और बड़ा जटका लगा है Legislative Council की Vice Chairman नीलम गोरे ने उद्धव ठाकरे को छोड़कर अब CM एकनाच शिंदे का दामन थाम लिया है नीलम गोरे के इस कदम को इसले भी बड़ा माना जा रहा है क्योंकि शिवसेना में फूट के समय वो उद्धव ठाकरे के साथ मजबूती से खड़ी नज़र आई थी लेकिन अब नीलम गोरे का कहना है कि CM एकनाच शिंदे की लीडर्शिप में शिवसेना एकदम सही रास्ते पर चा रही है बीजेपी नेता पंकजा मुंडे इन दिनों लगातार खबरों में है आए दिन उनको किसी न किसी पार्टी से ओफर की खबरें आती रहती है बीते दिनों उनको KCR की पार्टी BRS से ओफर की खबरें थी तो खबर ये भी आये कि पंकजा मुंडे कॉंग्रेस में शामिल हो सकती है हाला कि पंकजा मुंडे ने कॉंग्रेस में शामिल होने की खबरों का खंडन किया है उन्होंने कहा है कि वो बीजेपी छोड़ कर कहीं नहीं जा रही बस वो राजनीती से एक या दो मेने का ब्रेक लेना चाहती है आपको बता दें कि पंकजा के बीजेपी से नाराज होने की खबरें कई दिनों से आ रही है पुर्व सीयम उद्धव ठाकरे ने महराश्टर सरकार को चुनोती दी है कि वो PM Care Fund की जांच भी करें दरसल उद्धव ठाकरे महराश्टर में COVID के दोरान हुई खरीदारी और सौधों की जांच के लिए बैठाई गई SIT की जांच से नाराज है और इसलिए उन्होंने इस किस्म से सरकार का क्रिटिसाइज किया है महराश्टर स्टेट रोड ट्रांस्पोर्ट कॉर्परेशन मतलब MSRTC ने अपने फ्लीट में शामिल करने के लिए 5,150 इलेक्ट्रिक AC बसों का ओर्डर दिया है MSRTC की तरफ से किये गए ये अब तक के सबसे बड़े ओर्डर्स में से एक है प्लान के मुताबिक ये बसें आने वाले दो सालों में महराश्टर की सडकों पर दौरती नज़र आएंगी इन्हें सबसे पहले मुंबई पुने और पुने नासिक रूट पर चलाया जाएगा उसके बाद इन्हें पुने महाबलेश्वर और नासिक शिरडी रूट पर चलाया जाने की योजना है MSRTC के पास देश का सबसे बड़ा बस फ्लीट है जिसमें 17,000 बसें शामिल है मुंबई करों के लिए एक रहात की खबर है मुंबई में बीते दिनों हुई अच्छी बारिश की वज़ा से मुंबई को पानी सप्लाई करने वाली जीलों का अस्तर बढ़ा है और इसी वज़ा से मुमकिन है कि BMC पानी कटाउती के अपने फैसले को वापस ले ले मुंबई के लोग एक जुलाई से ही 10% पानी की कटाउती जेल रहे हैं लेकिन BMC के अधिकारियों ने कहा है कि जुलाई में अगर अच्छी बारिश हुई और जीलों में 40-50% पानी जमा हो गया तो वो जुलाई के अंत तक पानी की कटाउती करना बन कर देंगे